Excelsior News में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं रितेश गुप्ता। दर्शकों, आपको एक दर्दनाक हादसे से रूबरू करवा दूं। आज सुबह जो है एक दर्दनाक हादसा जो है वो पेश आया, जब तीन स्कूल जा रहे विद्यार्थी railway track के पुल से नीचे गिर जाते हैं और उसके बाद एक बच्चे की, एक विद्यार्थी की जो है मौत हो जाती है और दो अन्य का इलाज जो है वो करवाया जा रहा है। ये हादसा जो है Bajalta के पास जो है वहां पर देखने को मिला है, जब railway track के पुल से तीन बच्चे जो है रेलगाड़ी को देखते हुए नीचे जंप कर देते हैं और एक बच्चे की मौत हो जाती है, जबकि दो अन्य का इलाज जो है जीएमसी में करवाया जा रहा है। आपको बता दें कि स्कूल जा रहे तीन स्कूली बच्चे ट्रेन के आने से घबराकर railway track पुल से नीचे जा गिरते हैं। इस हादसे में एक ही परिवार के तीन बच्चे पहले घायल हो जाते हैं। हादसे का पता चलते ही आसपास के लोग मौके पर पहुंचते हैं और बचाव कार्य शुरू करते हैं। रेलवे पुलिस व पुलिस प्रशासन के अन्य अधिकारी भी मौके पर पहुंच जाते हैं। घायल बच्चों को तुरंत अस्पताल ले जाया गया। पहले बतरा की ओर जो है इन्हें लेकर गए और बतरा में डॉक्टर मौजूद ना होने के कारण उन्हें तुरंत जीएमसी लाया गया। घायलों में Alia Fatima जो छः वर्ष की हैं, Mohiuddin जो बारह साल के हैं और Hadia Fatima ग्यारह वर्ष की थी, जिन्हें बचाया नहीं जा सका। हालांकि आलिया और Mohiuddin का इलाज जारी है। हालांकि पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और जांच की जा रही है।
बच्चे स्कूल जा रहे थे। बच्चे स्कूल जा रहे थे, पहले आगे के तीन बच्चे थे, एक लड़का दो लड़कियां थी। तो पीछे चार थे, वो पुलिस वालों ने मोड़ दिए, मतलब कि दौड़े और दौड़ के उनको वापस किया। तो उनके पीछे भी दौड़े, सीटियाँ भी मार रहे थे, पर वो तब तक ट्रेन निकल गई। ट्रेन निकली तो उन्होंने छलांगें दे दी। तो एक
क्या उसके बाद वो बच्चे के, तीनों बच्चों ने छलांग मारी?
तीनों बच्चों ने छलांग मार दी। तो बतरा ले गए। बतरा में उधर डॉक्टर मौजूद नहीं था।
आप किसने उठाया फिर उधर से वहाँ से?
मेरे बेटे ने उठाया था। पहले जो बच्ची उठाई तो मेरे बेटे ने उठाई। तो उस वक्त वो उसने आंखें परत दी थी, मतलब कि आंखें पलटा खा गई थी, बच्ची ख़त्म ही। हिलाया उसको थोड़ा सा, हिलाने के बाद देखा तो नहीं है। एक बार उसने हाय का दर्द महसूस की, उसके बाद वो बोली नहीं है।
इस हादसे में Hadia Fatima को बचाया नहीं जा सका। हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि जो अन्य दो बच्चे हैं वो जल्दी ठीक होकर अपने घर पहुंच जाएं। फिलहाल इनके परिजनों में शोक की लहर साफ देखने को मिल रही है। इसी के साथ करण सिंह और मुझे यानी कि रितेश गुप्ता को दीजिए इजाजत। फिर मिलेंगे, नमस्कार।